हाई जाइज वेल्कम योर फ्रेट यूटूब चैनल फेशल क्यार और सेल्फ हाई फ्रेंज दिशी शीशा फ्रेंज आज मैं हंडेट परसंट चैलेंज लेने वाला ऐसा फेस पैक लेके आए हूँ जिसको इस्तेमाल करने से फ्रेंज आपके स्कीन फ्यार बनते हैं आपका स्कीन टोन लाइटन होता है आपका स्कीन में जो भी दाग दबा है और रिमूब होता है आपका स्कीन क्लीन और क्लियर बनता है और स्कीन में एक ब्राइटनेस भी आता है इस टिप्स को फ्रेंज हर को ही इस्तेमाल कर सकते है और टाइप स्कीन इसको इस्तेमाल कर सकते तो चली फ्रेंस देख लेते हैं इस कौन सब फेस पैक है जिसको इस्तमाल करने से इतना सारा बेनिफिट मिलता है और इसको बनाना भी बहुत इसी है क्योंकि फ्रेंस इसको बनाने के लिए मैं जो भी इंगिरस लूँगी ये सारा चीज आपको अपने किचन रूम में मिल जाएगी तो चली फ्रेंस बना लेते हैं इस फेस पैक को और इसको मैं अपने उपर ट्राइ करके भी इसका लाइफ फ्रेजल आपको दिखाऊंगी पर दोस्तों इस वीडियो को आगे देखने से पहले आप मुझे फिस टाइम देख रहे हैं तो मेरे वीडियो के नीचे देखिए एक सब्सक्राइब बटन और एक बेल बटन आ रहा है इन दोनों को क्लिक कर ले इन दोनों को क्लिक करने से फ्रेंस नेक्स टाइम मैं जब भ को भी क्लिक कर सकते हैं तो चली फ्रेंस देख लेते हैं इस पेस पैक को बनाने के लिए क्या क्या आपको अपने किचिन रूम से लेना है तो लेज गो पहले आपको लेना है फ्रेंस बेसन चैनी का बेसन बहुत अच्छा रहता है स्किन टोन को लाइटन करने के लिए स्किन का जो भी दाग दबा है उसको रिमूब करता है और स्कीन को फ्यार बनाता है आपके स्कीन में जो डेट सिल है उसको रिमूब करने के लिए हेल्प करता है तो चनी का बेसन तो हर किसी का किचन रूम में रहता ही है तो आप ले लीजी दो चमत चनी का बेसन और इसमें हम लोग ज जीचिटकी आपको हल्दीस में जोड़ना है और इसके बाद फ्रेंस आपको इसमें जोड़ना है नीवू फ्रेंस आपके skin tone को फ्यारंबराने के लिए हेल अधिक करता है क्यूंके फ्रेंस नीवू एक natural bleaching का काम करता है नेचरल ब्रीचिंग प्रोपर्टिस नीमू वे रहता है और इसके साथ इसाथ फ्रेंस नीमू में बहुत जादा विटमिन C रहने के बज़े से ये स्कीन टोन को लाइटन करने के लिए हेल्प करता है तो हम लोग लेंगे नीबू का रस एक चमन और इसके बाद फ्रेंस आपको लेना है गाय की दूर या कोई भी मिल्क ले लीजिए पर ओ रॉव मिल्क हो और ठंडा हो ऐसा मिल्क आपको लेना है मिल्क फेर स्कीन के लिए बहुत अच्छा रहता है मिल्क में वाइट इंजाइम रहता है जो आपकी स्कीन टोन को फ्यार बनाने के लिए हेल्प करता है और फ्रेंस आपको ग्लोई स्कीन दिराने के लिए हेल्प करता है और मिल्क जब लेमन के साथ मिक्स्ट होता है तब फ अच्छे से मिक्ष्ट करके एक ठीक पैक बना लेंगे अच्छे से मिक्ष्ट होने के बाद इसको अपने फेस में आपको एपलाई करना है अभी मैं इसको एपलाई करके इसका लाइफ रिजल आपको दिखाती हूं फ्रेंस आपको अपने फेस में इसको लगा लेना है मैं अपने हाथ में इसको लगा के दिखा रही हूं फ्रेंस आपको फेस में इसको लगा लेना है फूल फेस में लगा ले और लगाने के बाद फ्रेंस 20-25 मिर्ट इसको रख दें 20-25 मिर्ट रखने के बाद आपको नॉर्म से इसको धो लेना है news कि रुल लेना है um ही कर भी सकते नहीं भी सकते कोई प्रॉबल्बम नहीं है आपके आएàng नहीं करके रुचंग संथ है और पने किका में स्कूर में अपन आמתने दिखा रहे तो आप अप्ते में इसको तीन दिन ट्राइ करें पर जिनका भी इसके नॉर्मल टू ओली है इसको आप चार से पास दिन इस्तमाल कर सकते हैं ये फेस्पेक्ट इस इन्स टो काम करता है और उसके साथ ही साथ पर्मेंटली भी आपका स्कीन को फ्यार बनाता है यह मेरा में इस टीप्स को आप प्यार करने लगेंगे क्योंके फ्रेंस यह बहुत अच्छा है हर रोज आप चाहेंगे इसको बनाके अपने फेस्ट में एपलाई करने के लिए तो फ्रेंस चलिए मैं अभी इसको धोके दिखाती हूं मैं तो 20-25 मिन ने रखके दिखा पाऊंगी क्यो आप तो चौकी जाएंगे क्योंकि इतना अच्छा सा रिजल आता ही तो अभी का मैं अभी धोके दिखाती हूं आपको इसको पोच के भी दिखा देती हूं आपको फुल एंड फाइन रिजल्ट तो फ्रेंस यह देखिए मैंने पोच लिया है आप देख सेकते हैं तो मेरा अबी कभी इसको दोके दिखा रहे हूं तो अभी कभी इसको अबी का इसको रिजल कितना अच्छा आया है और आप इसको 20-35 मिन्ट रखते है तो फ्रेंस आपको मेरे से भी बैथा रिजल मिलेगा तो आप देख सकते हैं मेरा राइप 你 से बहता है तो थी झालर में तो प् जोए भी कर पाए और जो बेनिफित भी दिलाए थैंक्स पर वाचिंग, बाई-बाई